You, you, you. California dreaming about you.
So good evening guys, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूँ सब लोग एकदम बढ़िया से होंगे, खैरियत से होंगे। तो आपका भाई हाजिर है एक नई वीडियो के साथ में, जो कि यार वीडियो में आप लोग देख रहे हो बहुत ही बढ़िया गेम प्ले हुआ है। तो वीडियो का एंड तक वॉच करना, अगर वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करना मत भूलना, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करना मत भूलना, बेल आइकन प्रेस करके ऑल पे कर देना ताकि रेगुलर नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहे। और यार गिव का लिंक डिस्क्रिप्शन में, जो टेन अकाउंट्स का गिव हुआ था उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दूंगा। अगर जिन्होंने अभी तक पार्टिसिपेट नहीं किया तो जाके पार्टिसिपेट कर सकते हो, जस्ट थ्री रूल्स फॉलो करके। तो भाई ये वीडियो के बाद वो वीडियो चेक कर लेना, जो रूल्स है फॉलो कर देना और आप लोग गिव अवे में पार्टिसिपेट सक्सेसफुली कर सकते हो। तो यहाँ पे भाई आ जाते हैं गेम प्ले की तरफ। तो गेम प्ले बहुत ही मज़ेदार है, तो भाई वीडियो को एंड तक वॉच करना। अगर वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दो, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब कर दो। तो भाई यहाँ पे अभी अपन ही खेल रहे थे, ठीक है, अपन का ही ब्रेक था और अपन ने पॉट कर दिया है बहुत सारे बॉल, आखिरी बॉल बचा है जो कि रेड बॉल, और यहाँ पे ब्लैक को एक बैंक शॉट खेलेंगे और गेम फिनिश हो जाएगा। मतलब बोल सकते हो परफेक्शन ऑफ डिनाइल कैसे लगाते हैं, तो यहाँ पे परफेक्ट डिनाइल बहुत ही बढ़िया तरीके से तुम्हारे भाई ने बर्लिन में लगा दिया है अपोनेंट को, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड फ्रेम की तरफ आ जाते हैं। तो भाई वेनिस भी खुला है अपने अकाउंट में और वेनिस भी प्ले कर रहे हैं। तो कॉइन्स देख रहे हो बहुत ही बढ़िया सा बन चुके हैं कॉइन्स, और यहाँ पे गाय नाम के बंदे से लग गया है। तो देखते हैं क्या कुछ होता है। अभी सब तो मूनलाइट से ही खेल रहे हैं, पता नहीं क्यों भाई लेजेंडरी से कोई खेल ही नहीं रहा। मूनलाइट, क्राउन जेल ये सब क्यों से खेल रहे हैं। तो भाई यहाँ पे ब्रेक ने किया, ब्रेक तो बढ़िया किया था, बट भाई का एक बॉल भी पास नहीं हुआ था, तो अपने को मिल चुका है पास आउट। मतलब बंदे ने विदाउट पॉट एनी बॉल मेरे को दे दिया है गेम। तो भाई यहाँ पे फिनिश करने की कोशिश करेंगे फ्रेम को जहाँ से स्टार्ट हुआ था। स्टार्ट बंदे ने किया था, एंड अपन करेंगे। तो भाई यही मज़ेदार चीज़ है वीडियो के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे ग्रीन बॉल को थोड़ा सा बैक स्पिन के साथ में प्ले किया, जो कि भाई बहुत ही बढ़िया लगता है when you are using back spin, जब आप यूज़ करते हो बहुत बढ़िया लगता है। और टॉप पे खेलेंगे, टॉप मिडिल पे ब्लू बॉल को खेलेंगे और देखते हैं क्या कुछ पोजीशन बनती है। पोजीशन कुछ इस तरीके से बनाया ना तुम्हारे भाई ने कि यहाँ पे रेड तो नहीं खेल सकते, येलो खेलते हैं अपन। येलो खेलने के बाद ऑरेंज को प्ले करेंगे, ठीक है। जी हाँ, ऑरेंज को प्ले करेंगे गाइस। देखते हैं ऑरेंज के लिए पोजीशन तो बढ़िया बनी है, बट मेरे को बनाना है पोजीशन ब्राउन बॉल के लिए, और ग्रीन के टच पे बहुत ही बढ़िया पोजीशन हासिल हुआ आप, आपके भाई को ब्राउन के लिए। ब्राउन को खेलेंगे बॉटम मिडिल पे और रेड के लिए पोजीशन बनानी है। तो ज़्यादा फास्ट भी नहीं खेलेंगे, ज़्यादा स्लो भी नहीं खेलेंगे, एकदम मीडियम रेंज पे खेलेंगे। देख रहे हो मक्खन की तरह पोजीशन बन रही है। रेड बॉल की पोजीशन भी बन चुका है। यहाँ पे अपन रेड बॉल को खेलेंगे और बन चुका है ब्लैक बॉल के लिए पोजीशन। तो ब्लैक को खेलेंगे टॉप लेफ्ट पे और फिनिश करेंगे बैंकॉक के फ्रेम को। और उसके बाद खेलने वाले हैं अपन वेनिस। जी हाँ, वेनिस खेलने वाले हैं। तो दो की स्टिक लग चुकी है तुम्हारे भाई की। वेनिस में आ चुके हैं। वेनिस में भाई है भी फेयर प्लेयर भी है, ठीक है। तो यहाँ पे वेनिस में खेल रहे फेयर प्लेयर के साथ लगा है प्लेयर, देखते हैं किस लेवल का है और कैसे डिनाइल मारता है या अपने को चांस मिलता है। तो भाई वीडियो का एंड तक देखना, इसीलिए बोलता हूँ क्योंकि भाई वेनिस में गेम प्ले किया है, बर्लिन में किया है, बैंकॉक में किया है, मुंबई में भी किया था, बट थोड़े बहुत प्रॉब्लम्स हो गए तो अपलोड नहीं किया है। तो वेनिस में तीन से चार मैच, दो दो तीन मैच खेला है समथिंग। तो वीडियो का एंड तक देखो, अगर वीडियो पसंद आती हो तो लाइक करना मत भूलना। अगर जिन्होंने गिव अवे में पार्टिसिपेट नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में क्या कर रहे हो भाई, जाके पार्टिसिपेट करो, लिंक तुम्हारा भाई डिस्क्रिप्शन में छोड़ रहा है, ठीक है। और आपके लिए आई बटन पे भी छोड़ता हूँ, तो जाके चेक करना मत भूलना। और भाई क्या ही बोलूँ, गेम तो कुछ अलग लेवल का चल रहा था। मैंने सोचा कि भाई डिनाइल चिपक जाएगा अपने को, but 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 situations are same. आप लोग वीडियो देखो, पता लगेगा आप लोग को। ब्राउन बॉल बंदा खेलेगा टॉप राइट पे, और पोजीशन मेरे को नहीं लगता कि वाइट की पोजीशन बढ़िया बना पाएगा। और यहाँ पे हो चुका है, क्या बोलते हैं, दफन हो चुका है, ठीक है, दफन हो चुका है, अपनी भाषा में बोले तो दफन हो चुका है। यहाँ पे कोई चांस नहीं है कि वहाँ पे खेले, अगर प्लेयर बढ़िया होगा तो ही प्ले कर पाएगा, अदरवाइज़ कोई सीन नहीं है वहाँ पे कि प्ले कर सकता है अपोनेंट, ठीक है। लेजेंड भी हो तो भी ऐसे शॉट्स मिस होते हैं, कैलकुलेशन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है और लक की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है उस लेवल का शॉट खेलने के लिए। तो भाई मेरे गेम से कंटिन्यू करते हैं वॉइस ओवरिंग को। तो भाई वॉइस ओवरिंग कर रहा है तुम्हारा भाई, तो यार सब्सक्राइब करो यार, चैनल पे नहीं हो सब्सक्राइब करो। और आप लोग क्या बोलते हो, लाइव आके प्ले करो एट बॉल पुल, जल्दी मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना मत भूलना। तुम्हारा भाई लाइव भी आने वाला है तो बताना मत भूलना, ठीक है। तो दो बॉल बचे हैं टेबल पे, रेड और ग्रीन। तो रेड बॉल प्ले करेंगे लेफ्ट साइड डाउन पे, और ग्रीन बॉल तो बहुत ही बढ़िया पोजीशन है, ठीक है। पोजीशन तो बढ़िया है, देखते हैं पोजीशन कहाँ बनती है ग्रीन के लिए। ग्रीन के लिए पोजीशन कुछ इस लेवल का बना है, बैक स्पिन यूज़ करके होल्ड आउट करेंगे वाइट बॉल को और ब्लैक को प्ले करेंगे टॉप मिडिल पे। थोड़ा सा बैक स्पिन ग्रीन बॉल के लिए बहुत ही बढ़िया तरीके से डन हो चुका है। जी हाँ गाइस, एक बात और बोलना चाहूँगा, एट बॉल पूल के रिगार्डिंग अगर जो भी परचेजिंग आपको करानी हो आप लोग करा सकते हो एकदम फेयर तरीके से, एकदम नॉर्मल प्राइस में। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में। एट बॉल पूल में क्या चाहिए आपको, कैश, कॉइन, पूल पास और क्या होता है, ट्रॉफी रोड, जो भी होता है सब कुछ अवेलेबल है। विन स्टिकी रिंग्स और जो टूर्नामेंट्स आते हैं वो भी अवेलेबल है, ठीक है। जो भी चाहिए आप लोग को करा सकते हो। व्हाट्सएप नंबर डिस्क्रिप्शन में एकदम नॉर्मल से प्राइस में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे यही बोलना था। और भाई फिर से अपनी गेम मिल चुकी है अपने को। मेरे को नहीं लगता कि भाई मैं अब इस बार छोड़ूंगा तो मेरे को गेम रिटर्न मिलेगा, ठीक है, क्योंकि भाई प्लेयर टू प्लेयर होते हैं, प्लेयर बहुत ही तगड़े होते हैं। अभी आप लोगों ने देखा होगा बंदे ने स्टार्ट ही कुछ ऐसे किया था कि मैं डर गया था। मैं बोला भाई ये क्रिस नाम का भी बंदा क्या लगा के प्ले कर रहा है। अब आप लोग समझ जाओ क्या लगा के प्ले कर रहा है। तो ज़्यादा कुछ बोलूँगा नहीं मैं तो भाई मेरे को पता लगा इसका वाइट बॉल स्क्रैच होते ही मैं बोला भाई ये तो फेयर प्लेयर है, ठीक है। तो मेरे को गेम फिनिश करना माँगता है गाइस, गेम फिनिश करना चाहता हूँ मैं। देखता हूँ क्या सीन होते हैं। यहाँ पे बैक स्पिन यूज़ करूँगा मैं, ज़्यादा भी नहीं, ज़्यादा यूज़ करूँ पोजीशन ख़राब होगी। और पोजीशन तुम्हारे भाई ने बना लिया, डबल बैंक शॉट खेलते हैं राइट साइड डाउन में, और मॉर्निंग का टाइम है, समझ रहे हो आप लोग। और यहाँ पे ये शॉट मेरे को थोड़ा सा फोर्स कम करके प्ले करना चाहिए था ताकि भाई शॉट परफेक्ट लगे। देखते हो एकदम पॉकेट के क्लोज कॉल मारा है ब्लैक बॉल ने, जो कि बच गया है, ठीक है। तो यहाँ पे भाई आ चुका है अपोनेंट का टर्न, तो देखते हैं अपने को मिलता है चांस, नहीं मिलता, क्या मिलता है, देखते हैं भाई गेम विन कर सकते हैं नहीं कर सकते, पोजीशन कैसे मिलती है। तो भाई ये भी मैटर करता है जब आपको चांस मिला हो पोजीशन किस लेवल का है, ठीक है। अगर पोजीशन बढ़िया नहीं होती है तो आप लोग भाई खो देते हो गेम को। जैसे कि बंदे ने नॉर्मल से शॉट मिस किया तो भाई गेम तो अपना बनता है। एक थोड़ा सा लंबा सफ़र है, पहला शॉट मिस हुआ कोई सीन नहीं यार, दूसरा शॉट तुम्हारा भाई मार के दिखाएगा, पास करा के दिखाएगा। तो भाई ये शॉट पास होते ही लाइक तो बनता है गाइस, तो लाइक करो यार वीडियो को, शेयर करो जितना हो सकता है, सपोर्ट करो आपके भाई को, सपोर्ट की ज़रूरत है इस वक्त, सपोर्ट करो आप लोग। और यहाँ पे भाई थर्ड सॉरी फिफ्थ फ्रेम चल रहा है, आई थिंक सो फिफ्थ या सिक्स्थ फ्रेम चल रहा है, वो भी venice ball room में। High level player versus low level player, अपना है 403 लेवल और आगे वाले का है 724 लेवल। तो देखते हैं क्या सीन होने वाला है। और पहले में ही गंदा वाला हक दिए बहुत ही गंदी तरीके से, विदाउट स्पिन यूज़ करे प्ले किए है अपन ने, और स्क्रैच हो गया अपना वाइट बॉल, जो कि मेरे को नहीं पता था स्क्रैच होगा। अब मेरे को ये पक्का पता है कि ब्लैक स्क्रैच होगा भाई, इतना तो पता है यार। और पता नहीं भाई से कैसी मिस्टेक हो गई यार, इतना बढ़िया लेवल रह के मिस्टेक देख रहे हो तो सबसे होती है भाई मिस्टेक, मिस्टेक होती है तो उसमें कोई डरने वाली बात नहीं है, कोई शर्माने वाली बात नहीं। मिस्टेक बहुत लोगों से होती है, प्रो लेजेंड अल्ट्रा प्रो सबसे मिस्टेक होती है, तो अपन किस खेत के मूली है, ठीक है। तो यहाँ पे बंदा एपिक बोलता है तो भाई एपिक अपने को खेलना है नहीं, घंटा कुछ खेलना नहीं है, सीधा सीधा प्ले करना है, सीधा सीधा फिनिश करना है। दो ही फंड है अपने, या तो ब्रेक आए डिनाइल मारो या तो लीव करो, सीधी सी बात है। तो यहाँ पे अपन प्ले कर रहे हैं green ball, sorry blue ball play कर रहे हैं, ठीक है। बैक स्पिन यूज़ करके ताकि स्ट्रेट फॉरवर्ड फॉर्म हो और फोर्स की वजह से ट्रैवल लेफ्ट साइड पे करे। बहुत ही बढ़िया, मेरा ब्लैक को निकालने का कोशिश था बट उतना ज़्यादा ट्रैवल नहीं कर पाया, ठीक है। अगर उतना ज़्यादा ट्रैवल करता तो बहुत ही अच्छी बात थी, बट एंगल के हिसाब से मेरे को नहीं लग रहा था कि भाई उतना ज़्यादा ट्रैवल होगा, ओके। और यहाँ पे सॉलिड्स बॉल, दो ही सॉलिड बॉल बचे हैं अपने, पर्पल ब्राउन, पर्पल को प्ले करते हैं बैक स्पिन यूज़ करके।
आ भाई विदाउट बैक स्पिन मार दिया मैंने, ये क्या किया मैंने भाई, विदाउट बैक स्पिन मार दिया। अच्छा हुआ भाई ग्रीन के पीछे जाके नहीं छुपी। अभी यहाँ पे बैक स्पिन यूज़ करना बनता है क्योंकि ब्लैक के लिए बनानी है पोजीशन। तो भाई ये पोजीशन बन चुकी है, मेरे को नहीं लगता भाई स्क्रैच स्क्रैच होगा। अगर मैं टॉप स्पिन यूज़ करता हूँ तो पर्पल को ब्लू को रख के रुक जाएगा, मेरे को ऐसा लगता है। अगर नहीं लगा तो स्क्रैच हो सकता है। और भाई बाजू से निकल गई, कोई सीन नहीं, यहाँ पे गेम हार गए हैं, थोड़ा सा हंड्रेड ट्रॉफी माइनस हो गया, कोई सीन नहीं भाई, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहो और पार्टिसिपेट करते रहो। आज की वीडियो में बस इतना ही guys, thanks for watching, bye bye to all and take care all of you.